एक दिन में दूसरी बार केंच सरकार को फटकार सुप्रीम कोट ने लगाई है इस बार मामला है काले धन का काले धन पर सुप्रीम कोट ने केंच सरकार से सारे नाम देने को का है सुप्रीम कोट ने आज काले धन पर सुनवाई करते हुए कहा कि कल तक सरकार उन सारे लोगों के नाम सीलवन लिफाफे में S.I.T. को दे जाँच कैसी होगी इसका फैसला कोट करेगा गौरतलाबे की कल सरकार ने तीन लोगों के नाम कोट को सौपत है लेटर्नी जनरल मुखल रोधगी ने डाबर समू के पूर चेर्मेंट प्रदीब बर्मन गोआ के खनन कारोबारी राधा सतीश टिम्लू और राज कोट के पंकर जमनलाल का नाम कोट को सौपता सरकार के मताबक इन तीनों के खिलाब सबूत है इसलिए वो इनके नाम दे रही है सीधे सीधे दो तीन चीज़े साफ है पहले तो सुप्रीम कोट में कें सरकार ने ये कहा था कि वो अपने पुराने ओर्डर में संचोधन करे क्योंकि ये संभव नहीं है सारे नाम बताना क्योंकि वो ठीक नहीं हो पाएगा तो इसके लिए कोट ने साफ तोर पर ये कह दिया कि हमारा 2011 का जो आर्डर है ना तो मौडिफाय होगा ना क्लैरिफाय होगा उसमें कोई संचोधन के सवाल ही खड़ा नहीं होता विदेशी बैंकों से मिले नाम हमको बताए जाएं विदेशी बैंकों के जो खाता धारक हैं वो हमें बताए जाएं सुप्रीम कोट ने सीधे तोर पर कह दिया है संधी की बाद बाद में एहमद अजीम हमारे साथ हैं एहमद पूरी ख़बर बताएं देखे एक कुल मिलाकर आज सुप्रीम कोट में केंद सरकार की तमाम जो दलीले थी वो एक तरह से कह सकते हैं कि खाली चले गए उन्होंने अपनी तरह से पूरी कोशिश करी आटाउनी जनरल ने ये समझाने की कि क्यों आखिर उन्होंने ये अर्जी लगाई जिसमें उन्होंने कहा है कि डबल टैक्सेशन ट्रीटी के तहट वो कई जो नाम है वो तब तक उनका खुलासा नहीं कर सकते हैं जब तक कि ये साबित नहीं हो जाता है प्राइमनी इंवस्टिगेशन के बाद कि जो पैसा जमा है विदेशी बैंकों में किसी वेफ्टी का वो चुराया हुआ पैसा यानि कि टैक्स चोरी का पैसा है या वो काला धन है ये जब हो जाता है उसके खिलाब कोई कंप्लेट हो तिक खुलाई थी लेकिन कोट ने कहा कि हम त्यब करेंगे आप सारे नाम जो अग तक आपको मिली है जानकारी उन सारे नामों का हमको झो है लिफाफ़े के अंदर वो सारे नाम और जो भी जानकारी आपको घ्शेजे होगी केसे जाच होगी और तुकि हमने जो अपना 2011 का order किया था उसमें ये बात कही थी कि जो विदेशी बैंकों में ऐसे बहुत से holders होंगे account holders हैं जो कि शायद काला धन नहीं रखे हुए white मनियोगी तो उनकी जो जो नामों का खुलासा है वो कम से कम ना हो उनके नाम जो है खराब नहीं इन सारी बातों का ध्यान रखा जाएगा ये 2011 के order हमने पहले ही कहा हुआ है तो आप सिर्फ इतना कीजिए कि जो जानकारी आपको मिली है वो जो है आप हमको दीजिए हम तै करेंगे आप ये दो दो और तीन तीन करके नामों का खुलासा ना करें हम तै करेंगे सरकार ने सबज़ादा अपनी तरफ से क्या एप्रिहेंशन दिखाया था देकि उन्हों ने जो अपनी लाचारी बताई यहां पर सरकार ने ये कहा कि जो संधियां हमने करी है विदेशी बैंकों से विदेशी मुलकों से उसके तहट हम नामों का खुलासा जो अकाउंट होल्डर्स हैं उनकी सीक्रेसी हमको मेंटेन रखनी होगी उन्ही नामों का हम खुलासा करेंगे कोर्ट में जब हम ये साबित हो जाता है प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन के बाद या शुरुवाती जाच के बाद ये साबित हो जाता है कि जो पैसा विदेशी बैंकों में किसी आदमी का जमा है वो काला धन है या कम सक्कम वो टैक्स चोरी का पैसा है तब ही आप उन नामों का खुलासा कर सकते हैं ऐसा संधी में कहा गया है और सरकार का ये कहना है कि आगर हम सारे नामों का खुलाशा कर देंगे तो विरेशी बैंक हमको जानकारी साजा नहीं करेंगे हमसे जानकारी शेयर नहीं करेंगे और जो ट्रीटीज हैं उनका ये वायलेशन होगा उसका यह उलंगन होगा इसलिए आप अपने 2011 के आदेश में तब्दीली करें बदलाव करें और यह जो क्लाउज है जो हमारी मांग है जो हम चाह रहे हैं प्रेयर हमने करी है इसको आप उस आर्डर में शामिल करें लेकिन कोट ने ऐसा कुछ भी करने से मना कर दिया है आप जो बताने हूं उस सबको देखकर एक और चीज़ साफ होती है कि सीधे तोर पर आप जो सुप्रीम कोट ने कहा है क्योंकि यहां पर जानकारी है नई सरकार आकर हमें नए कानून न पढ़ाए सुप्रीम कोट ने सीधे तोर पर यह कहा है जहां बिलकुल यह बाते भी सुप्रीम कोट ने अपने अप्जवेशन ने कही है कोट ने कहा कि आपका सिर्फ इतना काम है कि आप कोपरेट करिए यानि आप सहीयोग करिए आप परशान ना हो कि वो पैसा कैसे वहां से बाहर आएगा वहां से इंडिया हमने इसके लिए ए उड़गी में हमने यह आदेश पारी किया था और इन ट्रीटीज का कभी कहीं भी उन्होंने जिक्र नहीं किया था ना यह बताया था कि ऐसी दिकते हमको आ सकती है भविश में कि हमसे कोई भी बैंक जानकारी साजा नहीं करेगा यह बाते हमको कभी भी सामने नहीं रखी ग बरकरार रखा जाएगा एजिएंसी जो की जाच करेंगी वो इस चीज को मेंटेन करेंगी लगाए गए थे जब सुप्रीम कोट में जाते हैं तो सब कुछ टाइटाइफिस वही धाक के तीन पाथ यह बिल्कुल देखिए देखिए दावे करना चुनावी वादे करना वह अलग चीज़ होती है और जब आप उसको एग्जेक्यूशन में आते हैं तब जो उसके माइन जनता पार्टी ने और इसको इसके उपर उनको बहुत सहयोग मिला बाबा राम्डे से और तमाम और जो दूसरे संगठा ने उनसे उसके बाद अब जब यह करने की बारी आई है प्रशान बूशन क्या कह रहे हैं आईए देखते हैं सुप्रीम कोट ने गर्वर्मन की यह कि बही वो पुराने जो ओर्डर्स थे जिसमें कि उन्होंने नाम डिस्क्लोज करने के लिए कहा था उनको मौडिफाइ किया जाए या क्लारिफाइ किया जाए वो दलील आज सरकार की ठुकरा दी और उनको बोला है कि हमको तुरंट नाम दो जो की जितने भी तुमको मिले ह चाहे जर्मनी से चाहे फ्रांस से चाहे किसी और देश अर्वन केजरिवाल ने तो इंटर्वेंशन की एप्लिकेशन दिये जिसमें बताया है कि दो साल पहले कुछ जो इन्फरमेशन उनको कुछ विसल ब्लोगर से मिली थी जिसमें कि HSBC बैंक के कई नाम जिसमें बड़े स्वार्न स्टेटमेंट्स थे इंकम टैक्स डेपार्टमेंट के साथ जिसमें उन्होंने एडमिट किया था कि उनकी अकाउंट्स थे और ये इलीगल थे और HSBC बैंक ने उनकी मदद करी थी उसको ये पैसा हवाला चैनल्स के द्वारा बाहर ले जाने में वो नाम का भी पर बैठें शायद उनको भी जनता बड़े ध्यान से सुन रही है क्योंकि जो अभी तक बीजेपी ने वादे किये थे बीजेपी ने चुनावी नारे लगाए थे सुप्रीम कोट में जाके सारे टाइटाए फिस क्यों क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोट ने आज जरा ध्य है कानून उसको मॉडिफाय या क्लेरिफाय करें हैमाद अजीम इस वक्त हमारे साथ हैं हैमाद सीधे तौर पर आज ये माना जाए दिए एक मैं आपसे एक आम दर्शक एक आम जनता के हिसाब से एक सवाल पूछ रहो सवाल ये है कि केंदर सरकार को सुप्रीम कोट में बस एक लिस्ट सौपनी थी नामों की खाता धारकों की उसको जागर करते नहीं करते वो काम सुप्रीम कोट का होता वो काम S.I.T. का होता लेकिन इन दोनों को मिक्स कर दिया गया और बोला गया कि हमारी संदी है इसलिए हम वो नाम सामने नहीं ला सकते हैं क्या ये बात साहिए? अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो कोई भी विदेशी बैंक हमसे जानकारी साजा नहीं करेंगा और दूसरी तर्फ सुप्रीम कोट जिसने आदेश पारिट किया था उसने ये कहा था कि आप सिर्फ और सिर्फ वो सारी जानकारिया मैं आप से एक सवाल पूछ रहा हूँ प्रियंका चुत्रवेदी कॉंगरिस की नहीं था हमारे साथ जुट चुके है प्रियंका मैं आपके पास आ रहा हूँ थोड़ी सी इंफोर्मेशन और एहमद से लेना चाहरा हूँ उसके बाद मैं आपके पास तोरंट आ रहा हूँ इन दोनों चीजों में जमीन आस्मान का फर्क है बंद दिफाफे में हम नाम दे सकते हैं उससे संधी का उलंगन नहीं होता क्या कुछ इस पर कोई क्लारिटी है थोड़ा बताए हमारे दर्चको को बिल्कुल कोट ने ये कहा है कि अगर आप हमको सील बंद दिफाफे में इस तरह से नाम हमको देंगे जानकारिया हमसे साजा करेंगे तो हमें नहीं लगता कि कोई भी संधी का उलंगन होगा इसलिए हम जैसा कह रहे हैं आप वैसा ही कीजिए आप जो बता रहे हैं कि वैसा में जानकार आपकुर में वसमे वाया कि अपार्टिय तो ईपोर तुरी हम के अच्छों के लंजे में लिग चाहें इंहा उन नामें को चुपाने मिश चुप कर्तेंगे और उसको ऐस को एक पोलिट. कि ब्ड़िखन्ड करने को करने को जिस तरीके से हम देख रहे थे तो मैं कहुंगी इस तरीके से क्वरकम मोग है और अभी सारे जो जाजमेंट आया है तर्श नहीं है पर जो भी होगा इंशुर सुप्रीम कौर्ट में राइड डिसिजन लिया है इस मुद्दे को लेकर और एक यह सरकार किसी को भी प्ल सीदे सीदे ये बोला है कि आप हमें नाम बताईए वो जागर करना नहीं करना वो एक अलग चीज़ है आप हमें नाम बताईए और हम आप महरे ओर्डर्स को मौडिफाई करने की बात ना करें और इससे पहले हम एहमद अजीम के पास जाएं एक अच्छी खबर महराज से आ तो फ्र ext दम आप अजीम करना जाएं अच्छी खबर महराज से और यह करना रहे ओर्डर्स को महरा अजीम करने कर दिनूत है अज को कुद्ध कर दे से और स्वाल है बहुत जो को मर्स करने ना को लेकर लिगर बहुत कुरशिंटी है वुझे महराज जी के वितना शिव शेन है क्या महराज के लोग भी कह रहे था कि राजनात्यी देजिजन लेंगे राजनात्यी कि थी शिव शेना के ना के साथ हम लो मधुद्ध हम अनुरा है आव एक त्रिस्ट इसार अपे साग्चाना है यह दो खेल जिसलिट आगे शेला कर देविट हो अधिवने जी घले जी घए आडग जी घेल जीए और चैनल जी जी जिए घले जी जीए जी घले जी घले हिए झाल झाल नहां जाए जाल और आए तर्ड जाल एंग झाल